हेलो दोस्तों, मैं Vikas Malik, आप कैसे हो? मैं उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे Ukraine main entry को लेकर। दोस्तों काफ़ी वीडियो में पहले भी बना चुका हूँ और फिर भी काफ़ी कैंडिडेटों के मेरे पास रिक्वेस्ट आती है, भाई मैसेज आता है कि सर कोई रास्ता बताइए, क्या रास्ता। देखो सबसे पहले तो मैं ये बता देता हूँ भाई, अगर किसी बंदे के पास टीआरसी कार्ड है ना और वो ट्रैवल कर सकता है यूक्रेन में, सबसे पहली बात तो ये है। और अदर पर्सन भाई जिन्होंने अभी नया वीज़ा लिया भाई, एजेंटों ने जिसके साथ धोखा किया है, जिनको ये बोला कि हम आपकी एंट्री करवा देंगे किसी भी तरीके से, तो भाई वो पॉसिबल नहीं है। नहीं, नए वीज़ा पे नया पासपोर्ट अगर आपके पास है तो आप एंट्री नहीं कर सकते किसी भी रास्ते से यूक्रेन में। और अगर आपके पास टीआरसी कार्ड है तो आप भाई एंट्री कर सकते हो, 101% एंट्री आपकी हो जाएगी। 100 में से लगभग अभी जो मैंने केस देखे ना, 100 में से पिचानवे परसेंट आदमियों की एंट्री हो जा रही है, ठीक है। क्या वो प्रोसेस रहेगा वो सारी चीज़ मैं आपको बताऊंगा। थंबनेल आपने देख लिया होगा, रोमानिया के रास्ते से आप Ukraine main entry कर सकते हो। अब रोमानिया का कौन सा वीज़ा आपको चाहिए होगा? रोमानिया का आपको ट्रांजिट वीज़ा लेना होगा यूक्रेन में जाने के लिए। काफ़ी एजेंट ये बोलते हैं कि भाई रोमानिया का वीज़ा नहीं मिलता है, और अभी अभी लेटेस्ट में एक लड़के ने रोमानिया का वीज़ा अप्लाई किया था और उसका अप्रूवल हो चुका है, ठीक है। और मेरे सामने की बात है भाई, उसने किया था और उसका अप्रूवल आ चुका है। मोल्दोवा वीज़ा नहीं दे रहा है। अगर कोई एजेंट आपको ये बोले कि सर आप मोल्दोवा से ट्रैवल कर लो, तो वो पॉसिबल नहीं है। सिर्फ रोमानिया ही एक ऐसी कंट्री है भाई जो अभी ट्रांजिट दे रहा है यूक्रेन के लिए। अभी रोमानिया का वीज़ा तो आपको पता लग गया भाई, ट्रांजिट वीज़ा के लिए आपको अप्लाई करना है और क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको चाहिए होंगे वो डॉक्यूमेंट मैं आपको बता देता हूँ भाई। सबसे पहले आपके पास टीआरसी कार्ड होनी चाहिए यूक्रेन की, चाहे आप वर्क परमिट पे थे यूक्रेन में या भाई आप स्टूडेंट वीज़ा पे थे, किसी भी तरह की अगर आपके पास टीआरसी कार्ड है ना तो आपको वीज़ा मिल जाएगा, ठीक है। पहला डॉक्यूमेंट आपको टीआरसी होनी चाहिए, पासपोर्ट आपके पास होना चाहिए। आप जब रोमानिया एम्बेसी में वीज़ा फाइलिंग के लिए जाओगे तो वो डॉक्यूमेंट मैं आपको बता रहा हूँ। सबसे पहले टीआरसी कार्ड, दूसरा पासपोर्ट, तीसरा आपके पास मेडिकल इंश्योरेंस, चौथा अगर आप स्टूडेंट हो ना तो कॉलेज के साइड से आपको लेटर मिलता है, वो लेटर आपके पास होना चाहिए। पांचवा आपके पास फ्लाइट टिकट होनी चाहिए। छठा आपके पास जो रोमानिया में जब आप फ्लाइट से उतरोगे ना, उसके बाद जो बॉर्डर क्रॉसिंग करोगे, जो ट्रांसपोर्ट होगा, बस में जाओगे या भाई आप टैक्सी में जाओगे, तो वो प्रूफ भी आपके पास होना चाहिए। छः हो गए। और सातवां आपके पास होटल बुकिंग होना चाहिए। अगर आप भाई वहाँ पे कहीं भी रह रहे हो ना, मान लो कि अगर आपका खुद का घर है या भाई आप हॉस्टल में रहते हो तो उसका प्रूफ आपको एम्बेसी को देना होगा। सात प्रूफ हो गए और उसके बाद अगर आप दो ढाई तीन लाख रुपए की बैंकिंग भी दिखा सकते हो ना तो बहुत अच्छा हो जाएगा भाई। ये आठ डॉक्यूमेंट अगर आपके पास है और जो टीआरसी कार्ड है ना वो वैलिड होनी चाहिए भाई। ऐसा नहीं हो कि आप एक्सपायर टीआरसी कार्ड वहाँ पे सबमिशन करवा दो तो वो वीज़ा नहीं मिलेगा। अगर आपके पास वैलिड टीआरसी कार्ड है ना तो आप यूक्रेन में 101 परसेंट एंट्री कर सकते हो रोमानिया के रास्ते से, ठीक है। अभी जो रेसो चला हुआ है ना, अगर आप 10 स्टूडेंट अभी अप्लाई करते हैं ना वीज़ा तो सात से आठ बंदों को मिल जाता है वीज़ा, क्योंकि एक रीज़न देना होता है उनको, ठीक है। अगर वो रीज़न आपका जेन्युइन है ना तो आपको एंट्री से कोई नहीं रोक सकता और वीज़ा आपका 101 परसेंट आता है रोमानिया का, ठीक है। काफ़ी लोग पूछते थे सर एंट्री कैसे होगी, तो भाई एक रोमानिया का ही रास्ता है जहाँ से आप एंट्री कर सकते हो और लीगल डॉक्यूमेंट अगर आपके पास है तो। अगर कोई नया वीज़ा लेके जाएगा ना तो पॉसिबल नहीं है भाई आपकी एंट्री हो जाएगी। डॉक्यूमेंट मैंने आपको बता दिया, देश मैंने आपको बता दिया कहाँ से आप फ्लाई करोगे और कहाँ से आपको ट्रांजिट चाहिए, तो ये रास्ता है। और अभी अगर आप पॉसिबल है और जो इसका प्रोसेसिंग टाइम रहता है ना रोमानिया का वीज़ा आने में, एम्बेसी की जो साइट पे मैंने देखा वो 21 दिन का दिखाते हैं कि भाई मैक्सिमम 21 दिन आपको लग जाएंगे, लेकिन अगर आप अप्लाई करोगे ना तो 12 से 15 दिन के अंदर रिवर्ट आ जाता है उनका, ठीक है। सबसे पहले तो आप अपने डॉक्यूमेंट कैरी कर लेना, उसके बाद जो रोमानिया की वेबसाइट है, ऑफिशियल वेबसाइट है, वहाँ पे जाके आप वीज़ा अप्लाई करोगे, ठीक है। एक फॉर्म निकल के आएगा, वो फॉर्म फिलअप करके आपको दिल्ली में जो एम्बेसी है रोमानिया की, वहाँ पे जाके अपनी फाइल सबमिशन करवाना होगा। और जिस दिन आपका फाइल सबमिशन होगी ना उसके लगभग आप पंद्रह से बीस दिन मान के चलना कि इतना टाइम लग जाएगा। और जो फीस है इस, इसकी वीज़ा की जो फीस है लगभग 80 यूरो के आसपास है अगर आप डायरेक्ट अप्लाई करोगे। अगर किसी एजेंट के थ्रू आप अप्लाई करवाओगे ना तो 20 से पच्चीस हज़ार रुपये सिर्फ वो फाइलिंग करने की ही ले लेगा आपसे, ठीक है। लगभग बीस हज़ार रुपये चला हुआ, बीस से पच्चीस हज़ार रुपये, और जिसमें टिकट बुकिंग आपके खुद की होगी, होटल बुकिंग आप दिखाओगे और जो ट्रांसपोर्ट की सिस्टम है, जितना भी चीज़ होगी वो सारी चीज़ आपको ओरिजिनल ही दिखानी पड़ेगी एजेंट को। ये बीस हज़ार रुपये जो होगी ये अपनी एजेंट की फ़ीस होगी, ठीक है। और अगर आप खुद अप्लाई कर सकते हो तो अच्छी बात है, अगर आप खुद अप्लाई नहीं कर सकते तो भाई आप एजेंट से करवा सकते हो अप्लाई। सिर्फ रोमानिया ही अभी रास्ता बचा हुआ है। और काफ़ी लोग पूछते हैं सर अगर Ukraine main entry हो जाए तो उसके बाद हम क्या यूरोप में निकल सकते हो? तो भाई बिल्कुल निकल सकते हो। अभी सिर्फ हंगरी का जो बॉर्डर है ना, वो हंगरी का बॉर्डर खुला हुआ है, वहाँ से आप क्रॉसिंग कर सकते हो। चलो बॉर्डर की मैं अलग बता दूंगा, पहले तो यूक्रेन में एंट्री हो जाए, ठीक है। ये वीडियो उन भाइयों के लिए थी जो अभी इंडिया में बैठे हुए हैं और जिनके पास TRC card, valid TRC card पड़ी हुई है, तो वो ट्रैवल कर सकते हैं। भाई अच्छा मौका है यूरोप निकलने का। इस वीडियो में कि ये छोटी सी अपडेट देनी थी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, कमेंट से चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। Thank you.